Hello students and welcome to my YouTube channel. Life processes chapter से आगे हम लेक्चर नंबर सिक्स आज शुरू करते हैं स्टूडेंट्स, और इस लेक्चर में हम ट्रांसपोर्टेशन प्लांट्स की बात करेंगे। प्रीवियसली हमने ट्रांसपोर्टेशन इन ह्यूमन बींग्स की बात की थी स्टूडेंट्स, तो आइए हम ये लेक्चर शुरू करते हैं। ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट्स। प्लांट्स के अंदर ट्रांसपोर्ट सिस्टम की यदि मैं बात करूँ स्टूडेंट्स, तो एनिमल की तुलना में ये ट्रांसपोर्ट सिस्टम लेस एलाबोरेट होता है या लेस कॉम्प्लेक्स होता है। एनिमल्स का ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम ज़्यादा कॉम्प्लेक्स पाया जाता है। इसका कारण है स्टूडेंट्स, प्लांट्स जो होते हैं वो लेस एक्टिव होते हैं और उनको मटेरियल्स की सप्लाई की भी ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं होती है। प्लांट्स के अंदर दो काइंड के ट्रांसपोर्टेशन हम देखेंगे, एक तो वाटर और मिनरल का ट्रांसपोर्टेशन और एक फूड और दूसरे substances का ट्रांसपोर्टेशन। तो स्टूडेंट्स हम शुरू करते हैं transportation of water and minerals. The main water conducting tissue in higher plants is xylem. अब हायर प्लांट्स में यदि हम मेन वाटर कंडक्टिंग टिश्यू की बात करें स्टूडेंट्स, तो वो Xylem हो जाएगा। Xylem is made of vessels and tracheids. Xylem जो है वो वेसल्स और ट्रैकिड्स से मिलकर बना है। नाइन्थ क्लास में आपने Xylem के बारे में पढ़ा भी है स्टूडेंट्स। ये एक कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू होता है। In xylem tissue, vessels and tracheids of the roots, stems and leaves are interconnected to a form to form a continuous system of water conducting channels reaching all parts of the plant. अब यदि हम रूट्स, स्टेम, लीव्स में पाए जाने वाले Xylem टिश्यू की सभी वेसल्स और ट्रैकिड्स की बात करें स्टूडेंट्स, तो ये इंटरकनेक्टेड पाई जाती है और एक कंटिन्यूस सिस्टम का फॉर्मेशन करती है और कंटिन्यूस सिस्टम बनाकर एक वाटर कंडक्टिंग चैनल बनाती है और इस वाटर कंडक्टिंग चैनल के द्वारा प्लांट्स के हर भाग में वाटर को और minerals को पहुंचाया जाता है। At the roots, cells in contact with the soil actively take up ions. Roots की हम बात करें तो रूट्स जो है वो सॉइल के कांटेक्ट में पाई जाती है और सॉइल से रूट्स आयन एक्टिवली लेने का काम करेगी। एक्टिव प्रोसेस के द्वारा सॉइल से आयंस जो है वो रूट्स में चले जाते हैं। This creates a difference in the concentration of these ions between the root and the soil. अब आयंस का सॉइल से रूट्स की तरफ आने की वजह से रूट और सॉइल के बीच में इन आयंस का कंसंट्रेशन डिफरेंस पैदा हो जाता है या इन आयंस की सांद्रताओं में अंतर हो जाता है। अब ये कंसंट्रेशन डिफरेंस होने की वजह से वाटर जो है वो Moves into the root from the soil. Soil से रूट के अंदर मूव करना चालू कर देता है ताकि ये कंसंट्रेशन डिफरेंस जो है वो एलिमिनेट किया जा सके या इस सांद्रता में अंतर को हटाया जा सके। This means that there is steady movement of water into root xylem. इसका मतलब ये हुआ कि वाटर का रूट के Xylem में एक कंटिन्यूस मूवमेंट जो है वो शुरू हो जाता है, creating a column of water, और यहाँ पर एक वाटर का कॉलम बन जाता है that is steadily pushed upwards, और जो कि वाटर को कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ पुश करने का काम करता है। However this pressure is not enough to move water over the heights that we commonly see in plants. फिर भी यदि हम बात करें स्टूडेंट्स तो ये प्रेशर जो है इनफ नहीं होता है हायर प्लांट्स में, ऊंचे ऊंचे प्लांट्स में वाटर को पहुंचाने के लिए। प्लांट्स यूज अनदर स्ट्रेटेजी, इसलिए प्लांट्स के अंदर एक दूसरी स्ट्रेटेजी भी पाई जाती है जो कि पानी को अपवर्डली या ऊपर की तरफ मूव करवाने में मदद करती है, हेल्प करती है। The water which is lost through the stomata is replaced by water from the xylem vessels in the leaf. अब ये दूसरी स्ट्रेटेजी क्या होती है स्टूडेंट्स, उसकी हम बात करते हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि प्लांट्स के अंदर स्टोमेटा पाए जाते हैं और स्टोमेटा से पानी जो है वो ट्रांसपिरेशन के रूप में लॉस किया जाता है। अब स्टोमेटा से जो पानी लॉस हो रहा है तो उस लॉस हुए हुए पानी को रिफिल करने के लिए लीफ की Xylem वेसल से पानी जो है वापस वहाँ पर आता है। In fact evaporation of water molecules from the cells of the leaf creates a suction which pulls water from the xylem cells of roots. अब एवोपरेशन होने की वजह से लीफ के अंदर इस सक्शन प्रेशर डेवलप हो जाता है जो कि पानी को रूट के Xylem से ऊपर की तरफ खींचने के लिए काफ़ी होता है। सक्शन प्रेशर का मतलब हो गया स्टूडेंट्स हमारे पास एक चूषण बल, एक सक्शन फोर्स यहाँ पर लीफ से रूट की तरफ काम करता है जो कि रूट्स के Xylem से पानी को ऊपर की तरफ खींचता है। The loss of water in the form of vapour from the aerial parts of the plant is known as transpiration. आप सभी जानते हैं स्टूडेंट्स ट्रांसपिरेशन की डेफिनेशन कि प्लांट्स के एरियल पार्ट से पानी का एवोपरेट होकर लॉस होना ट्रांसपिरेशन कहलाता है। Thus transpiration helps in the absorption and upward movement of water. इस प्रकार से ट्रांसपिरेशन जो है वाटर के एब्जॉर्प्शन में और वाटर के अपवर्ड मूवमेंट में मदद करता है, हेल्प करता है। And mineral dissolve in it. इसके अलावा पानी के साथ साथ minerals भी अपवर्डली मूवमेंट करते हैं। Roots to the leaves, roots से लीव्स की तरफ। It also helps in temperature regulation. Transpiration के द्वारा प्लांट्स में टेम्परेचर का रेगुलेशन भी किया जाता है, टेम्परेचर को भी रेगुलेट किया जाता है स्टूडेंट्स यहाँ पर। The effect of root pressure in transport of water is more important at night. Night में स्टोमेटा क्लोज हो जाते हैं स्टूडेंट्स तो ट्रांसपिरेशन ना के बराबर होता है, तो उस समय रूट प्रेशर जो है वो वाटर को ट्रांसपोर्ट करवाने का काम करता है। लेकिन दिन के समय जब स्टोमेटा ओपन होते हैं तो ट्रांसपिरेशन पुल एक मेजर ड्राइविंग फोर्स की तरह काम करेगा और वाटर को Xylem के द्वारा प्लांट्स के विभिन्न भागों तक, ऊपर के भागों तक पहुँचाने का काम करता है। तो स्टूडेंट्स, ये ट्रांसपिरेशनल पुल क्या होता है वो भी आप लर्न करेंगे। What do you understand by transpiration pull. ये एक डायग्रामेटिक व्यू आपको यहाँ पे दिखाया गया है स्टूडेंट्स कि किस प्रकार से वाटर जो है वो रूट्स के द्वारा एब्जॉर्ब किया जा रहा है और उसके बाद रूट्स के Xylem से होता हुआ, स्टेम के Xylem से होता हुआ लीफ के Xylem में और प्लांट्स के वेरियस भागों में पहुंचाया जा रहा है। Water travels through plants, water evaporates from leaf surface, और लीफ सरफेस से सनलाइट में किस प्रकार से जो पानी है वो इवेपोरेट हो रहा है। तो एक ट्रांसपिरेशन पुल जो है वो नीचे की तरफ सक्शन प्रेशर लगाएगा स्टूडेंट्स और पानी को ऊपर की तरफ खींचने का काम करेगा। आगे हम देखते हैं students, transportation of food and other substances. Food का और दूसरे सब्सटेंसेस का किस प्रकार से ट्रांसपोर्टेशन होता है। फूड कंडक्टिंग टिश्यू भी प्लांट्स के अंदर पाया जाता है, जिसे हम phloem कहेंगे स्टूडेंट्स। ये भी एक कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू होता है जो कि Xylem स्ट्रैंड्स के पैरेलल ही पाया जाता है। आगे हम डायग्राम में इसको देखेंगे। It consist of sieve tube elements and companion cells. Phloem के अंदर सिव ट्यूब एलिमेंट्स और कंपेनियन सेल्स पाई जाती है। The sugars and other metabolites are transported through phloem. Sugar और दूसरे मेटाबॉलिक substances या मेटाबोलाइट्स वो phloem के द्वारा ट्रांसपोर्ट किए जाते हैं। The phloem elements remains in close contact. Phloem के जो एलिमेंट्स होते हैं वो आपस में क्लोज कॉन्टैक्ट रखते हैं with the mesophyll cells of leaves. Leaves के अंदर पाए जाने वाली मेसोफिल सेल्स के साथ। तो स्टूडेंट्स आप यहाँ पे याद रखेंगे लीव्स के अंदर स्पेसिफिक सेल्स पाई जाती है जिन्हें हम मेसोफिल सेल्स कहते हैं, और ये मेसोफिल सेल्स जो है वो phloem के एलिमेंट्स के साथ क्लोजली कॉन्टैक्ट रखती है। सोल्यूबल कार्बोहाइड्रेट्स या food molecules enter the phloem elements from mesophyll cells of the leaf. अब लीफ के मेसोफिल सेल्स के द्वारा जो सोल्यूबल कार्बोहाइड्रेट या फूड मॉलिक्यूल्स है वो phloem एलिमेंट के अंदर एंटर करते हैं। Once the food molecules enter the phloem they are transported upward, downward in lateral direction. एक बार फूड मॉलिक्यूल्स phloem में एंटर कर जाते हैं उसके बाद वो अपवर्डली और डाउनवर्डली डायरेक्शन में, बाई डायरेक्शन में ट्रांसपोर्ट कर दिए जाते हैं। Xylem में हमने यूनिडायरेक्शनल फ्लो ही देखा स्टूडेंट्स। Xylem में केवल एक दिशीय फ्लो ही पाया जाता है, लेकिन phloem में बाई डायरेक्शनल अपवर्डली और डाउनवर्डली फ्लो पाया जाता है। आप लर्न करेंगे स्टूडेंट्स।
The upward movement of organic solutes takes place from the leaves to developing buds, flowers and fruits for consumption and storage. Organic solutes का जो अपवर्ड मूवमेंट होता है स्टूडेंट्स, वो लीव्स से डेवलपिंग बड्स की तरफ, फ्लावर्स की तरफ और फ्रूट की तरफ होता है, जहाँ पर इनऑर्गेनिक सॉल्यूट्स को कंज्यूम किया जाता है और कंज्यूम करने के बाद जो एक्स्ट्रा बच जाता है उसको स्टोर कर लिया जाता है। The upward movement also occurs during the germination of seeds. Germination of seeds, seeds के जर्मिनेशन के टाइम भी अपवर्ड मूवमेंट देखी जाती है या पाई जाती है। The food materials stored mainly in the cotyledons and endosperm are translocated upward to the growing apex. Food material mainly cotyledons, बीज पत्रों में और एंडोस्पर्म में स्टोर पाया जाता है, are translocated upward to the growing apex, और आगे की तरफ ये ग्रोइंग अपेक्स में ट्रांसलोकेट कर दिए जाते हैं, यानी स्टोर्ड फूड को आगे ऊपर की तरफ बढ़ते हुए अपेक्स शीर्ष भाग में भेज दिया जाता है। ग्रोइंग अपेक्स का मतलब हो गया शीर्ष भाग, कॉटिलिडॉन्स का मतलब हो गया बीज पत्र और एंडोस्पर्म का मतलब हो गया भ्रूण पोष, भ्रूण को पोषण देने वाला टिश्यू जिसे हम एंडोस्पर्म कहेंगे। The nutrients are transported in sieve tubes in a dilute aqueous solution. Nutritions या न्यूट्रिएंट्स जो है वो सिव ट्यूब में ट्रांसपोर्ट किए जाएँगे डाइल्यूट एक्वस सॉल्यूशन के द्वारा। Such a transport of food from leaf to other part of the plant is termed as translocation. इस प्रकार से फूड का लीव्स के द्वारा प्लांट्स के दूसरे भागों में जो ट्रांसपोर्ट होता है उसे हम ट्रांसलोकेशन कहते हैं, which takes place by utilising energy. और ये ट्रांसलोकेशन जो है एनर्जी को यूटिलाइज करके किया जाता है, यानी इसमें एटीपी खर्च होती है students. Material like sucrose is transferred into phloem tissue using energy from ATP. Substance और मटेरियल सुक्रोज की हम बात करें तो ये phloem के अंदर ट्रांसफ़र किया जाता है एटीपी का यूज करके। This increases the osmotic pressure of the tissue causing water to move into it. और इसकी वजह से जब सुक्रोज phloem में ट्रांसपोर्ट होता है तो phloem टिश्यू का ऑस्मोटिक प्रेशर जो है वो बढ़ जाता है और उसकी वजह से वाटर इसके अंदर मूव करना चालू कर देता है। This pressure moves the material in the phloem to tissue which has या have less pressure. और इस प्रेशर की वजह से जो मटेरियल है वो phloem टिश्यू से दूसरे टिश्यू में जाना चालू कर देते हैं, जिसका प्रेशर जो है वो कम होता है। यानी phloem टिश्यू के अंदर प्रेशर ज़्यादा होता है और उसके पास वाले टिश्यूज़ में अगर प्रेशर कम है तो यहाँ से मटेरियल उन टिश्यूज़ के अंदर ट्रांसपोर्ट कर दिया जाता है। This allows the phloem to move material according to the plants need. और इस प्रकार से प्रेशर डिफरेंस जो है वो अलाउ करवाता है कि प्लांट्स नीड्स के अकॉर्डिंग phloem जो है मटेरियल को ट्रांसपोर्ट कर सके। For example, in the spring sugar stored in root और stem tissue would be transported to the buds which need energy to grow. Spring season में हम बात करें स्टूडेंट्स तो जो शुगर स्टोर हो रही है रूट और स्टेम टिश्यू में वो ग्रोइंग बड्स की तरफ ट्रांसपोर्ट कर दी जाएगी, क्योंकि उसको ग्रोथ करने के लिए एनर्जी की आवश्यकता होती है। ये एक डायग्रामेटिक व्यू आपको बताया गया है स्टूडेंट्स transport in Plants, जिसमें आपको Xylem भी दिखाई दे रहा है और phloem भी दिखाई दे रहा है। Xylem के अंदर आपको वाटर और डिजोल्व minerals जो है वो ऊपर की तरफ रूट से अपेक्स रीजन की तरफ, स्टेम की तरफ जाते हुए दिखाई दे रहे हैं, और जबकि phloem में आपको बाई डायरेक्शनली ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ phloem tissue carry food down from leaf और phloem tissue carry food up from leaf. Leaf से phloem टिश्यू के द्वारा फूड को ऊपर की तरफ भी ले जाया जा रहा है और नीचे की तरफ भी ले जाया जा रहा है। और पत्तियों के द्वारा इवोपोरेशन की क्रिया, वाटर लॉस की क्रिया भी यहाँ पे दिखाई गई है, जिसे हम ट्रांसपिरेशन कहते हैं स्टूडेंट्स। तो आप इस डायग्राम को लेबल्ड करके बनाने की कोशिश करेंगे स्टूडेंट्स। Thanks students. तो यहाँ हमारा ट्रांसपोर्टेशन प्लांट जो है वो कंप्लीट होता है।